हेलो गाइस, अभी बहुत ज़्यादा ठंड पड़ना स्टार्ट हो चुका है, तो इस ठंडी में गर्मी का मज़ा लेने के लिए हमें एक रूम हीटर का ज़रूरत पड़ता है। तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको इस रूम हीटर को बनाकर दिखाऊंगा। ये एक मिनी रूम हीटर है, इसमें पीछे पंखा भी लगा हुआ है और इसका आगे जो है ये जाली लगा हुआ है। यहाँ से हमारा गर्मी जो है बाहर की तरफ निकलेगा। काफ़ी छोटा है, आसानी से आप इसे बना सकते हो और इसे बनाकर आप कहीं पर भी इसको लगा सकते हो और गर्मी का मज़ा ले सकते हो। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना, अच्छा लगे तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना। तो चलिए फटाफट इसे बना लेते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक इस तरीके का खाली कोल्ड ड्रिंक का कैन ले लेना है। अब इस कैन का दोनों साइड, इस साइड और इस साइड आपको राउंड करके कट कर लेना है। तो फटाफट मैं यहाँ पर कटर के मदद से इसको अच्छे से कटिंग कर लेता हूँ राउंड करके। आपको यहाँ पर आराम आराम से इसे कटिंग करना होगा। ये जो कटिंग पीस है काफ़ी ज़्यादा शार्पनेस है, आपका उंगली कट सकता है, बिल्कुल भी इस पर हाथ नहीं लगाना है। और कटिंग करने के बाद आपको सैंड पेपर से अच्छे से घिस लेना है ताकि हमारा उंगली पे चोट वगैरह ना लगे, नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा धार है, इसमें कट सकता है उंगली। तो अच्छे से इसको फिनिशिंग कर लेना है, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप। इसके बाद आपको इस तरीके का एक छोटा सा लकड़ी का पीस लेना है, ज़्यादा बड़ा पीस नहीं लेना है। और कोल्ड ड्रिंक can को कुछ इस तरीके से लकड़ी पीस के ऊपर रखने के बाद मार्कर से मार्किंग करके इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं मिनी हैक्सा की मदद से अच्छे से इसको कटिंग कर लेता हूँ। बिल्कुल राउंड करने के लिए इसे सैंड पेपर से मैं घिस दे रहा हूँ ताकि अच्छे से फिनिशिंग हो जाए। तो देख सकते हैं आप, इस तरीके से एक पीस बना लेना है आपको और कोल्ड ड्रिंक can के अंदर डालकर इस तरीके से देख लेना है। काफ़ी अच्छे से ये राउंड करके बैठ चुका है। अब इसको मैं निकाल लेता हूँ, बाद में यहाँ पर लगाऊंगा, लेकिन उससे पहले इस लकड़ी में और एक चीज़ फिक्स करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको ये सोल्डरिंग आयरन का एक कॉयल ले लेना है, ये 35 वाट का कॉयल है। अब इस दोनों वायर को हमें काट लेना है और उसके बाद इस कॉयल को खोलना पड़ेगा। छोटा सा एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे आप आसानी से खोल सकते हैं। और गाइस, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट एक लाइक कर दो। आपको कुछ पूछना है तो हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो या फिर हमारा इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करके पूछ सकते हो। तो ये रहा हमारा इंस्टाग्राम आईडी, फॉलो कर लेना, मैसेज करना, उस मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो कुछ इस तरीके से आपको खोल लेना है और ये माइका सीट को हटाकर इस तरीके से कॉयल को बाहर निकाल लेना है। यहाँ पर ये Nichrome wire लगा हुआ है, काफ़ी पतला पतला। तो टोटल इसमें 4 बाइंडिंग कॉयल है, उसमें से 2 कॉयल को हमें निकाल लेना है। इसके बाद इन दोनों कॉयल को आपको क्या करना है, इस लकड़ी का जो पीस हमने तैयार किया था ठीक उसके ऊपर इस जगह पर इसे फिक्स करना पड़ेगा। तो यहाँ पर फिक्स करने के लिए मैं इसे एमसील से चिपकाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इस कॉयल से हीट निकलने वाला है। तो हीट की वजह से यहाँ पर खुल सकता है ये कॉयल, उसके लिए यहाँ पर मैं एमसील यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि ये एमसील हीट को काफ़ी आसानी से झेल सकता है और हीट की वजह से ये खुलेगा भी नहीं। तो यहाँ पर परमानेंट सॉल्यूशन है, ये एमसील से ही आपको यहाँ पर चिपकाना है, दूसरा कोई सा भी ग्लू यहाँ पर यूज़ नहीं करना है। और कॉयल को मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर एमसील से फिक्स कर दे रहा हूँ और उसके बाद इसको कुछ देर तक सुखाने के लिए यहाँ पर आपको छोड़ना पड़ेगा, लगभग 7-8 घंटा आपको छोड़ना पड़ेगा इसको सूखने के लिए। तो फाइनली ये जो है हमारा सूख चुका है। इसके बाद आपको 2 वायर लेना है, छोटा छोटा वायर, और इस कॉयल के दोनों एंड पॉइंट पर आपको अच्छे से टाइट करके यहाँ पर जोड़ देना है, क्योंकि ये हीट की वजह से खुल सकता है। जितना हो सके उतना अच्छे से यहाँ पर टाइट करके जोड़ना पड़ेगा। और ये वायर जो है हीट की वजह से ख़राब हो सकता है, उसके लिए यहाँ पर इस वायर में फाइबर स्लिप आपको डाल देना है कुछ इस तरीके से।
दोनों वायर पे आपको डालना पड़ेगा फाइबर स्लिप। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से कॉयल को जो है रेडी कर लिया हूँ। हीटिंग एलिमेंट हमारा रेडी हो चुका है। अब इस कोल्ड ड्रिंक can के अंदर इस तरीके से फिट करना पड़ेगा अंदर डाल के। तो यहाँ पर आराम आराम से यहाँ पर डाल देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर फिक्स करने के लिए मैं थोड़ा सा सुपर ग्लू इसमें डाल देता हूँ। गाइस यहाँ पर हीट की वजह से सुपर ग्लू खुल जाएगा, तो उसके लिए यहाँ पर अच्छे से परमानेंट इसको चिपकाने के लिए यहाँ पर दो स्क्रू लगाकर इसे टाइट करना पड़ेगा। तो इस जगह पर दो होल कर लेता हूँ फटाफट से। मैं यहाँ पर ड्रिल मशीन से छोटा छोटा बिल्कुल पतला सा दो होल कर ले रहा हूँ और उसके बाद क्या करूँगा, इसमें स्क्रू लगाकर अच्छे से टाइट कर दूंगा। तो छोटा छोटा सा आपको दो स्क्रू ले लेना है और कुछ इस तरीके से आपको टाइट कर देना है। तो कुछ इसी तरीके से आपको यहाँ पर हीटिंग एलिमेंट को परमानेंट फिक्स करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर AC power supply आएगा तो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं खुलना चाहिए हीटिंग एलिमेंट, नहीं तो शॉर्ट लग सकता है। अब यहाँ पर आपको इस तरीके का एक फैन लेना है। ये फैन मैं इस कैन के बैक साइड में लगाऊंगा, यानी कि यहाँ पर लगाऊंगा। इसका एयर जो है इस साइड से पीछे साइड से निकलेगा और कैन के अंदर से बिल्कुल बाहर की तरफ फेंकेगा। ये जो है 12 वोल्ट से चलने वाला CPU fan है। इस फैन को चलाने के लिए हमें एक सर्किट का जरूरत पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इस तरीके का एक सर्किट बना लिया हूँ। इस इमेज को देखकर आप आसानी से इस सर्किट को बना सकते हैं। हर कंपोनेंट का नाम और नंबर मैं लिख दिया हूँ। अगर मैं इस वीडियो पे एक एक कंपोनेंट कनेक्शन करके इस सर्किट को बनाकर दिखाऊंगा तो ये वीडियो काफी बड़ा बन जाएगा, लेकिन आप इस इमेज को देखकर आसानी से एक सर्किट तैयार कर सकते हैं। इसमें हम AC 220 volt input देंगे तो ये 12 वोल्ट DC output निकलेगा इसमें से। तो ये जो है एक छोटा सा सर्किट है, इसे आप डायरेक्ट AC से 12 वोल्ट DC fan को चला सकते हैं काफी आसानी से। अब इस सर्किट को कोल्ड ड्रिंक can के अंदर फिक्स करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पर एक छोटा सा लकड़ी का पीस लेना है और इस सर्किट को इस लकड़ी के पीस के ऊपर इस तरीके से रखने के बाद सुपर ग्लू से यहाँ पर चिपका देना है। तो ये सर्किट लकड़ी के ऊपर काफी अच्छे से फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर हम कनेक्शन कर लेते हैं। इस सर्किट में जहाँ पर AC input होगा उन दोनों पॉइंट पर ये हीटिंग एलिमेंट का जो दो वायर है उसको आपको सोल्डिंग कर देना है कुछ इस तरीके से। और उसके बाद सर्किट में से जहां से 12 वोल्ट आउटपुट निकलेगा उस जगह पर ये फैन का दोनों वायर को सोल्डिंग कर देना है। तो यहाँ पर कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब AC power cord को निकालने के लिए यहाँ पर एक होल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक छोटा सा आपको होल करना है और उसके बाद ये छोटा सा एक AC power cord आपको लेना है। अब इस कॉर्ड का वायर को आपको उस होल में से अंदर की तरफ डालना होगा और पीछे साइड से निकाल लेना है। तो यहाँ पर फटाफट कुछ इस तरीके से आपको वायर को पीछे साइड से निकाल लेना है और उसके बाद इसको कनेक्शन करना होगा। जिस पॉइंट पर हीटिंग एलिमेंट का दो वायर सोल्डिंग किया हूँ ठीक उसी पॉइंट पे आपको AC power cord का दोनों वायर सोल्डिंग कर देना है और इसके बाद इस सर्किट को कोल्ड ड्रिंक can के अंदर अच्छे से यहाँ पर चिपका देना है सुपर ग्लू से। गाइज यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान देना है, कोई भी जॉइंट कोल्ड ड्रिंक can के साथ टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो बिजली का झटका लग सकता है। तो यहाँ पर मैं इस फैन को पीछे साइड में कुछ इस तरीके से फिक्स करूंगा। तो उसके लिए यहाँ पर छोटा छोटा होल करना पड़ेगा ताकि स्क्रू के मदद से इस फैन को यहाँ पर टाइट कर सके। यहाँ पे गाइस कोल्ड ड्रिंक can के अंदर जितना भी जॉइंट है पावर सप्लाई का सभी जॉइंट को आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है, देखना है कहीं पर टच वगैरह ना हो, नहीं तो आपका जोर का झटका लग सकता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान से थोड़ा काम करना पड़ेगा। आपको अगर नॉलेज है तभी ये सब काम करें, नहीं तो मत करें, नहीं तो झटका लग सकता है आपको। तो फाइनली ये फैन को मैं फिक्स कर लिया हूँ। अब गाइज ये आगे में हमें कवर करना पड़ेगा, तो उसके लिए यहाँ पर जाली लगाएंगे। अब इस जाली को क्या करना पड़ेगा, राउंड करके कट कर लेना होगा ताकि हम कोल्ड ड्रिंक can के आगे अच्छे से फिक्स कर पाएँ। तो उसके लिए आपको राउंड करके कट कर लेना है कोल्ड ड्रिंक can के हिसाब से, और उसके बाद साइड साइड से प्लायर से आपको राउंड करके मोड़ लेना है इसको हल्का हल्का। गाइज आप सभी का बहुत सारा कमेंट आया कि भाई अपना सेटअप दिखाओ, सेटअप दिखाओ, कहां पर आप वीडियो शूट करते हो। तो finally setup tour video technical ind blog channel पर आ गया है। ऊपर आई बटन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा या फिर चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वहां से जाके आप सेटअप टूर वीडियो देख सकते हैं। और साथ ही Technical ind blog channel को सब्सक्राइब भी कर लेना। हीटर का फ्रंट साइड में जाली लगा दिया हूँ। अब इसका स्टैंड बनाने के लिए हम यहाँ पर एक साइकिल का स्पोक ले लिया हूँ। अब इस स्पोक को क्या करूँगा, बैंड करूँगा प्लायर के मदद से कुछ इस तरीके से। मैं अपने हिसाब से यहाँ पर थोड़ा सा लेग को बना रहा हूँ, आप यहाँ पर वीडियो पे देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको एक स्टैंड बना लेना है और इसे क्या करना है, कोल्ड ड्रिंक can का आपको नीचे साइड में आपको यहाँ पर चिपका देना है। तो कुछ इस तरीके से आपको बैठाकर एक बार फिक्स कर लेना होगा और उसके बाद सुपर ग्लू से यहाँ पर अच्छे से इसे चिपका देना है। तो यहाँ पर ये स्टैंड जो है काफ़ी अच्छे से चिपक चुका है। अब मैं इसको इस तरीके से रखता हूँ तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इसका लुक आ रहा है। आप इसे पढ़ाई करने का टेबल पर रख के आराम से गर्मी का मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए फटाफट इसको चालू कर दिया हूँ। तो देख सकते हैं अंदर का हीटर जलना स्टार्ट हो चुका है और पीछे से फैन भी काफ़ी अच्छे से घूम रहा है। पूरा का पूरा रेड हो चुका है, बहुत ज़्यादा हीट यहाँ पर निकल रहा है। तो चलिए आपको मैं यहाँ पर चेक कराऊंगा इसका हीट कितना निकल रहा है। तो फटाफट मैं डिजिटल टेम्परेचर मीटर से यहाँ पर चेक कराऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 25 डिग्री सेल्सियस है। अभी इसका जो सेंसर है, मैं जैसे ही हीटर के पास लेके गया हूँ तो इसका टेम्परेचर धीरे धीरे इंक्रीज होना स्टार्ट हो चुका है। आप इस रूम हीटर को अपने ऑफिस के टेबल पर भी रख सकते हैं। काफ़ी छोटा साइज का रूम हीटर है, आसानी से किसी भी साइड में आप टेबल पर रख सकते हैं। और इसका लुक भी काफ़ी अच्छा है, कोई भी देखेगा तो शायद इसको देखता ही रह जाएगा, इतना छोटा रूम हीटर है। गाइज ये बस देखने में ही छोटा है लेकिन इसका काम जो है बहुत बड़ा है। यहाँ पर टेम्परेचर आप देख सकते हैं 50 डिग्री से ऊपर पहुंच गया है इतना छोटा सा रूम हीटर। मैंने पहले सोचा भी नहीं था कि इतना छोटा सा रूम हीटर इतना टेम्परेचर निकाल पाएगा। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से जो है ये हीट निकल रहा है। इसका लुक भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो यार गाइस ये रूम हीटर आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लेना। तो फिर आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग वीडियो के साथ।